हेलो फ्रेंड्स यह है जायमी का MI-H2 जो 10 तारीक को लांच हुआ वर्डवाइड इसमें आपको मिलेगा 5.99 इंच का डिस्प्लेइ और इसमें मिलेगा आपको फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सेल और रेयर 12 मेगापिक्सेल और 5 मेगापिक्सेल का कॉम्बोनेस जो इसमें कैमरे के लिए नायकरी फ्रेंडवाय यह बहुत ज्यादा पॉप्लर हुआ है म्र्केट में की इसका कैमरा बहुत अच्छा है इसे लिए पॉपपलर हुआ है इसमें आपको मिलेगा 3 1 जवी करहें रेयम आपको 3 1 जवी मिलेगा चारीर 32 मिलेगा आपको snapdragon का latest chipset मिलेगा जो है snapdragon 625 और 2GHz का octa-core processor इसमें microSDD आप लगा सकते हैं 256GB तक expandable है इसमें बहुत चीज़ feature मिलता है latest operating system nougat आता इसमें 8.0 तो एक अच्छा phone है 8.1 Oreo की तरफ से sorry for that nougat बल दिया 8.1 Oreo इसमें आपको मिलेगा latest operating system तो इसमें आपको बहुत चीज़ नया popular मिलेगा तो इस phone का camera भी बहुत मस्त है इसका battery कुछ ज्यादा नहीं है बस 3080 मतलब 3080 एमेज का battery मिलेगा आपको बस इससे ज्यादा नहीं बागी सब phone में आपको 4000 का और आसूस का जेंफोन max pro में आपको 5000 का image का battery मिलेगा बट इस phone में आपको बहुत कम battery मिलता है 3000 बट बहुत कम नहीं है बट 10,000 के आसपा surprise के हिसाब से आप ज्यादा बुराई नहीं कर सकते इस phone के बारे में इसमें आपको USB 2.0 मिलेगा fingerprint sensor मिलेगा और design Redmi Note 5 Pro और Mi A2 का जैसा design मिलेगा इसमें आपको बाकी सब phone बेटर है Slim है और अपने हिसाब से perfect design बनाया गया है Apple की तरह है पीछे से और इसमें fingerprint sensor है जो दशजर के पास iPhone तो सभी phone में आने लगा है और इसका display भी अच्छा है बेटर है और इसमें आपको अलग-अलग variant का option मिलेगा जो phone आएगा तो Black, Rose, Gold, Gold, White, Blue, Red, Pink, Gray, Silver अलग-अलग color में जो इसका processor है उसमें आप gaming करिएगा तो आपको कोई problem नहीं होगा कोई hesitate नहीं होगा आराम सी smoothly चलेगा तो इसमें है कुछ आपके लिए जो आप average phone यूज करते हैं आपके लिए better phone है तो यह था quick review MI A2K से तो आप subscribe करिए हमारे चैनल को लाइक करिए इस वीडियो को so thank you for watching